सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो बेटा हमारा नया चैप्टर स्टार्ट हुआ था पीरियडिक प्रॉपर्टी। तो कल हम लोगों ने कुछ तीन जो है फर्स्ट थ्री जो है क्लासिफिकेशन पढ़ ली थी पीरियडिक प्रॉपर्टी टेबल की, कि किस तरह से टेलुरिस्ट ने क्या किया वहाँ पे, ठीक है ना, डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्टों ने क्या क्या अपना योगदान दिया। तो आज नेक्स्ट है आपके पास बेटा लोथर मेयर क्लासिफिकेशन। तो 1869 में लोथर ने, Lother mayer ने क्या किया, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जैसे वॉल्यूम है, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट को स्टडी किया डिफरेंट एलिमेंट्स की, और उसने एक ग्राफ प्लॉट किया किसके बीच में, एटॉमिक मास और एटॉमिक वॉल्यूम के बीच में। तो ग्राफ आप देख रहे हो एटॉमिक मास और एटॉमिक वॉल्यूम के बीच में। तो उसने क्या देखा इस ग्राफ के ऊपर कि ऐसे एलिमेंट जिनकी सिमिलर प्रॉपर्टी थी वो क्या थे, similar position on the curve, they occupy the similar position on the curve. For example Halina की रब से फरियाद, देखो सारे के सारे सिमिलर पोजीशन, पीक पोजीशन पे हैं। जो अल्कली मेटल हैं हमारे पास वो कहाँ पे होंगे, जिनका अल्कली मेटल जैसे हमारे पास lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium having large atomic volume occupied the crest. जो अल्कली मेटल है वो क्रेस्ट के ऊपर है, जो ट्रांजिशन एलिमेंट है वो हमारे पास कहाँ है, ट्रफ के ऊपर आ जाएंगे, और जो हैलोजन आ जाएंगे वो असेंडिंग सीरीज पे आ जाएंगे, <coughs> जैसे ये रहा fluorine, chlorine, bromine ascending series के ऊपर। And the alkaline earth metal जो है वो descending series. Alkaline earth metal जो है जैसे मैग्नीशियम, देखो कैल्शियम, ये सारे के सारे कहाँ रहे, डिसेंडिंग सीरीज पे। तो the graph between the atomic mass and the atomic volume, ठीक है ना, on the basis of their properties called Lothar Meyer curve. तो अल्कली मेटल की पोजीशन, अल्कलाइन मेटल की पोजीशन, ट्रांजिशन एलिमेंट और हैलोजन की पोजीशन आपको बड़े अच्छे से यहाँ पे पता होनी चाहिए। ड्रॉबैक क्या था इसका, this was a hypothetical classification and it is very difficult to remember the position of different element, ठीक है ना। तो डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स की पोजीशन कहाँ है, असेंडिंग सीरीज पे है, डिसेंडिंग सीरीज पे है, क्रेस्ट पे है, ट्रफ पे है। So that become hectic and become very very difficult for the young boys to remember at that time. So the next one is periodic Mendeleev periodic table. तो Mendeleev periodic table में क्या था, जिसने सबसे पहले सिस्टमेटिकली सिस्टमेटिकली क्लासीफाई किया एलिमेंट्स को, वो क्रेडिट जाता है मेंडेलीव को। और मेंडेलीव के टाइम पे, उस टाइम पे बेटा 63 एलिमेंट्स नोन थे, ठीक है ना। और उन 63 एलिमेंट्स को उसने क्या किया, उनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बेस पे उसने अरेंज किया। केमिकल प्रॉपर्टीज़ जनरली उसने सभी स्टडी तो नहीं की थी, लेकिन उन एलिमेंट्स की ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ स्टडी के बेस पे उसने क्या किया था, अरेंज किया था। तो मेंडेलीव ने 63 एलिमेंट्स को जब अरेंज किया तो मेंडेलीव पीरियोडिक लॉ उसने दिया। उसने क्या कहा कि जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज़ है एलिमेंट्स की, वो पीरियोडिक फंक्शन है देयर एटॉमिक मास का।
Periodic function of their atomic mass मतलब उसने क्या किया, एलिमेंट्स को in the increasing order of atomic mass arrange किया। जिसका एटॉमिक मास कम था वो पहले, जिसका एटॉमिक मास ज़्यादा था उसको बाद में अरेंज किया periodic table के अंदर। कुछ मेरिट्स थी हमारे मेंडलीव periodic table की। मेरिट्स क्या थी, अच्छाइयाँ क्या थी, क्योंकि सबसे पहले सिस्टमेटिकली उसने अरेंज किया था, तो systematic study of the elements, ठीक है ना। उसने बड़े ही increasing order of atomic mass की फॉर्म में एलिमेंट्स को अरेंज किया, जिससे एक सिस्टमेटिक अरेंजमेंट हमें मिला, ठीक है ना। एलिमेंट्स का अरेंजमेंट टी वर्टिकल कॉलम और सीरीज के अंदर हॉरिजॉन्टल रोज में उसने कैसे अरेंज किया, तो सिस्टमेटिक अरेंजमेंट उसने दिया। And the second one is correction of atomic mass. कुछ एलिमेंट्स का एटॉमिक मास भी उसने करेक्ट किया। फॉर एग्जांपल बेरिलियम का एटॉमिक मास स्टार्टिंग में 13.5 कंसिडर किया जाता था, लेकिन बाद में कितना हो गया, 9। उसी तरह से उसने इंडियम, गोल्ड और प्लेटिनम का एटॉमिक मास भी करेक्ट किया। नेक्स्ट क्या है, जब सिस्टमेटिक अरेंजमेंट एलिमेंट्स की हुई तो जो एलिमेंट डिस्कवर हो गए थे उसके बाद जहाँ पे भी डिस्कवरी नहीं हुई एलिमेंट की, वहाँ पे उसने क्या छोड़ कर दिया था, ब्लैंक कॉलम छोड़ दिया था, जिससे हमें फ्यूचर एलिमेंट्स, आने वाले एलिमेंट्स की प्रॉपर्टी का पहले ही पता चल गया था। जैसे हमारे पास उसने, जैसे उसको नॉलेज नहीं था किसके बारे में, उसको नॉलेज नहीं था स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम के बारे में, तो उसने वहाँ पे क्या किया, ब्लैंक कॉलम छोड़ दिया और उनका नाम क्या रखा, eka boron, eka aluminium and eka silicon. किसके लिए, स्कैंडियम के लिए एका बोरोन, गैलियम के लिए ईका एल्युमिनियम एंड जर्मेनियम के लिए eka silicon. Position of noble gases को उसने बड़े सिस्टमेटिकली अरेंज किया वहाँ पे, ठीक है ना। Limitation of Mendeleev periodic table भी आपको पता होना चाहिए। हाइड्रोजन की पोजीशन तो जस्टिफाई नहीं कर पा रहे थे, जैसे कि भाई जो पोजीशन है हाइड्रोजन की इन the periodic table वो अनसर्टेन थी अभी भी कि इसको वन ए ग्रुप में रखे विद अल्कली मेटल या इसकी प्रॉपर्टी जो है हैलोजन से भी रिजेंबल करती है, तो इसको कहाँ पे रखा जाए, ये अभी भी डाउट था। दूसरा क्या था, पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स। अब आइसोटोप क्या होते हैं, आइसोटोप वो जो जिनका एटॉमिक नंबर सेम और मास नंबर क्या होता है, डिफरेंट। जैसे हाइड्रोजन को ही तीन आइसोटोप है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम, जिनका मास कितना है वन, टू एंड थ्री, ठीक है ना। तो तीन मास है तो तीन कॉलम चाहिए थे इनको अलग अलग रखने के लिए, क्योंकि उसने increasing order of atomic mass के बेस पे रखा था ना एलिमेंट्स को, लेकिन ऐसा तो उसने नहीं किया। तो आइसोटोप्स के लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट यहाँ पे हो रही थी। कुछ एनोमलस पेयर थे यहाँ पे एलिमेंट्स के जहाँ पे दिक्कत आई मेंडलीव periodic table में। फॉर एग्जाम्पल जैसे एटॉमिक मास आर्गन का था 39.9, लेकिन पोटेशियम का था 39.1, लेकिन उसने गलती से क्या किया periodic table में जो आर्गन था उसको पहले रख दिया और पोटेशियम को क्या किया, बाद में रख दिया, जबकि पोटेशियम को पहले आना चाहिए था क्योंकि उसका एटॉमिक मास कम है, आर्गन को बाद में आना चाहिए था। तो ये कुछ गलतियां हुई। उसी तरह से यहाँ पे भी दो एग्जाम्पल आपके पास निकल और कोबाल्ट का दिया हुआ है, यहाँ पे टेलुरियम तो और आयोडीन का एग्जाम्पल दिया हुआ है, ठीक है ना। तो इस तरह से ये कुछ कमियाँ थी जो आपको पता होनी चाहिए। उसी तरह से कुछ सिमिलर एलिमेंट्स आर सेपरेटेड, जो सिमिलर एलिमेंट्स थे वो अलग अलग ग्रुप में रख दिए और जो डिफरेंट एलिमेंट्स थे उनको सेम ग्रुप में रख दिया।
तो जो पीरियडिसिटी का काज था वो हमारे पास क्या था अमंग the elements की एक पर्टिकुलर पोजीशन के बाद जो एलिमेंट हैं हम क्या कह सकते हैं कि Mendeleev could not explain the cause of periodicity among the elements. Clear? So this is the cause of periodicity. So यहाँ तक आपको Mendeleev और Lother mayer curve तक करना है। This is the Mendeleev periodic table, ठीक है ना, जो आपको पता होना चाहिए, जिसने 12 रो में डिवाइड किया था टेबल को, और आपके पास कॉलम आपको दिखाई दे रहे हैं 1 2 3 4 5 6 7 8, ठीक है ना। और उसने यहाँ पे इनकी फिजिकल और केमिकल, जो केमिकल प्रॉपर्टीज थी वो किसके साथ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के साथ ही उसने स्टडी की थी, ठीक है। तो ये सब चीज़ें बेटा थोड़ा सा आइडिया आप लोगों को होना चाहिए। Okay, thank you very much. कल हम मॉडर्न periodic table पढ़ेंगे।